आकाशिक रिकॉर्ड्स या उससे रिलेटेड सूक्ष्म यात्राएं और सूक्ष्म यान संबंधित अगर बात करें, Silver Cord गर्भनाल होती है, गर्भ पे हम बात करें तो Silver Cord hindi में शायद रजत रज्जु, इसके ऊपर कुछ बताइए।
जी। रमन, बॉडी जो है हमारी, जो आप मेरी बॉडी को देख पा रहे हो, उसको जो यौगिक कॉन्सेप्ट है उसमें पंचकोशीय बॉडी है। तो हमारी जो बॉडी होती है उसमें सूक्ष्म शरीर, कारण शरीर, स्थूल शरीर। स्थूल को आप देख पाते हैं, gross body. Still a body exist which is called the causal body and then there is a body which is called the cosmic body. तो तीनों बॉडीज़ के अंदर जो कारण शरीर होता है, सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर जो होते हैं वो हमारे शरीर के अंदर रहते हैं, लेकिन जब हम सो रहे होते हैं तो अक्सर ये दोनों बाहर चले जाते हैं। रजत रज्जु का अर्थ है एक इस तरह की कॉर्ड अर्थात रस्सी जो बांधती है हमारे शरीर को, कॉस्मिक शरीर को, जो दिखता नहीं है, अदृश्य शरीर को, लेकिन वो शरीर का हिस्सा है, जो हमारे शरीर के साथ जोड़े रखती है। जब हम गहरी नींद में होते हैं, और ये बड़ा कॉमन एक्सपीरियंस है, कई लोगों ने किया होगा कि जब आप डीप स्लीप में होते हैं, गहरी नींद में होते हैं, तो अचानक ऐसी फीलिंग आती है कोई सडनली आपको जगा दे डीप स्लीप के अंदर, तो ऊंचाई से आप गिरे हैं या आप एकदम से आप उठते हैं तो हार्ट आपका बीट कर रहा होता है, तेज पसीने आ रहे होते हैं, घबराए हुए होते हैं। अक्सर ये बड़ा कॉमन फिनोमेना है, यंग बच्चों को तो ज़्यादातर होता है, क्योंकि वो समय पे हमारा सूक्ष्म शरीर जो है वो ग्रॉस बॉडी को छोड़ के बाहर उससे यात्रा कर रहा होता है। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि वो ज़्यादा दूर नहीं जा पाता क्योंकि रजत रज्जु उसको जोड़े रखती है। तो अगर आप इसको इक्वेट करेंगे तो जैसे बच्चा प्लेसेंटा में माँ के गर्भ से जुड़ा रहता है, ठीक इसी प्रकार से हमारा जो कॉस्मिक बॉडी है वो जुड़ी रहती है हमारी ग्रॉस बॉडी से वाया द रजत रज्जु विच इज़ नॉट सीन. और इसका योगियों ने बहुत एक्सपीरियंस किया है। परकाया प्रवेश शंकराचार्य जब करते थे तो वो रजत रज्जु को आप हटा सकें तभी आप चेतना छोड़ेगी उस शरीर को, वरना नहीं छोड़ती है। और लोबसंग रैम्पा का भी इस पर काफ़ी उदाहरण है। तो बड़ी मज़ेदार बात यह है कि जब वो रैपिडली एंटर होती है किसी भी कारण से बॉडी, तो उस time पे एक्सपीरियंस होता है जो आप घबराए हुए उठते हैं, तो दैट्स अ कॉस्मिक फिनोमिना। तो इसको इक्वेट करना बड़ा अच्छा, इमेजिन करना बड़ा आसान है कि बच्चा जैसे कॉर्ड से जुड़ा हुआ है माँ से, ठीक उसी प्रकार से हमारा शरीर जुड़ा हुआ है, कॉस्मिक शरीर और वो माइक्रो शरीर जुड़े हुए हैं रजत रज्जु पर, वो भी नाभि पे, उसका स्थान भी नाभि पे ही होता है। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग एनालॉजीज है।